Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आपको सुगड़ पूजन की विधि दिखाने वाली हूँ, विधि सिखाने वाली हूँ। तो सुगड़ पूजन मोस्टली महाराष्ट्र और साउथ इंडिया में किया जाता है। ये प्रॉस्पेरिटी के लिए किया जाता है और ये करना बहुत शुभ होता है। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने रंगोली बनाई है, उसके ऊपर हम पाटा रखेंगे, पाटे पे पीला कपड़ा बिछाएंगे। अब ये देखिए, सुगड़ यानी कि इन्हें कुल्हड़ भी बोला जाता है। तो ये जैसे भी आपके यहाँ मिलते हो आप वैसे लें, डेकोरेटेड भी ले सकते हैं, सादे भी ले सकते हैं। और कई लोग पारंपरिक तरीके से इन्हें काले रंग के सुगड़ों को पूजते हैं, तो आप काले रंग के सुगड़ ले सकते हैं। उसके बाद अगर आपके यहाँ ये कोई से भी नहीं मिलते हो या फिर आग-, आप अगर कोई अदर ऑप्शन लेना चाहते हो तो आप ये जो बर्नियाँ आती हैं, ऐसी सिरामिक की बर्नियाँ, ये बर्नियाँ भी ले सकते हैं। ये तो आपको फॉरेन कंट्री में भी इजीली अवेलेबल हो जाएंगी। फिर आपको क्या करना है, इन पे मोली बांधनी है। अब हमारे यहाँ मोली बांधते हैं तो हम मोली बांध रहे हैं, कई लोगों के यहाँ कच्चा सूत भी बांधते हैं तो आप वो कच्चा सूत भी बांध सकते हैं। फिर हम पान पर सुपारी के रूप में गणपति जी की स्थापना करेंगे। ये पाटा आप अपने मंदिर के सामने लगाकर भी पूजा कर सकते हैं और अलग से भी चाहें तो कर सकते हैं। वैसे तो मंदिर के आगे ही आप पाटा लगा लें। उसके बाद सुपारी पे चंदन रोली लगा के गणपति जी को फूल और दुर्वा अर्पित करेंगे। फिर ये जो कुल्हड़ यानी कि सुगड़ हमने लिए हैं, इन पे हम चंदन के टीके लगाएंगे या हल्दी, जो भी आप प्रेफर करें, और रोली यानी कुमकुम भी लगाएंगे। तो हल्दी कुमकुम हम लगाएंगे हमारे ये जो सुगड़ हमने लिए हैं इन पे। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, मकर संक्रांति हो गई, पोंगल, ये सब हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। तो जो जो हमारी खेती में हम उगाते हैं, जो जो नई नई फसलें होती हैं, वो सब सुगड़ में भरी जाती हैं। बट सबसे पहले आपको तिल और गुड़ की मिठाई, तिल और गुड़ के लड्डू, गुलदाना जो भी भरना चाहें वो आप इनमें भरें। तो या तो आप ऐसे ही थोड़ा सा डाल सकते हैं नीचे, बट ये जिपलॉक में डालने से ज़्यादा अच्छा होता है तो हम इसमें डालते हैं। आप कागज़ की पुड़िया बना के भी डाल सकते हैं। फिर एक रुपये का सिक्का डालें। और ये देखिए, मैंने गन्ना, मूंगफली, मटर, गाजर ये सब लिया है, जो नई फसलें होती हैं, हरा चना जो उगता है, इन सबको मैं जो सुगड़ है यानी कुल्हड़ है इसमें भरूंगी। नई रुई भी आती है, ये नई रुई भी हम हमारे कुल्हड़ में यानी सुगड़ में भरेंगे। तो ये देखिए, जो नई उ-, रुई उगती है, गन्ना, इसके अलावा जो जो आपको मिले वो आप इसमें रख सकते हैं। जो नई फसलें हों, फली हम इसमें रखेंगे, सेम की फली, बेर हम रखेंगे, गेहूं रखेंगे हम।
और ये ज्वारी जो आती है, ये ज्वारी भी हम रखेंगे। ज़्यादातर जो मोहर, जैसे अगर आम के पेड़ों पे मोहर आ गई है, जिस भी पेड़ पे मोहर आ जाए, मोहर रखना इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हमने गेहूं की और ज्वारी की रखी है। सेम इसी प्रोसीजर से हम बाकी जो हमारे सुगड़ हैं वो भी भर लेंगे। तो ये देखिए, इन एक एक करके इनमें सब डाल देंगे। गाजर, चने, मटर, मूंगफली, गन्ना, फली और गेहूं। गेहूं इसमें इम्पॉर्टेंट होता है। गेहूं, गन्ना, ये सब इम्पॉर्टेंट चीज़ें होती हैं इसमें जो आपको रखनी ही चाहिए। और बेर भी बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। तो ये देखिए, ये सब हम रख लेंगे। अगर किसी वजह से आपके यहाँ ये सब सामान नहीं मिलता है तो आप क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगी, तो उसके लिए आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें। तो ये देखिए, जो चावलों की ढेरी हमने लगाई थी उन पे हम हमारे पांचों सुगड़ रख लेंगे। अब हम इन पांचों के सामने पांच पान भी रखेंगे। अगर आप बड़ी सुगड़ ले रहे हैं यानी बड़े कुल्हड़ ले रहे हैं तो ये पान और इन पे जो जो सामान हम रखेंगे वो आप उसमें भी रख सकते हैं, बट हम सामने रख रहे हैं। तो ये देखिए, इन पानों पे हमें क्या क्या रखना है। हमें हल्दी की गांठ रखनी है, सुपारी रखनी है, ये जो खजूर, खरीक, छुआरे जो भी आप इन्हें बोलते हो वो रखेंगे, नारियल रखेंगे, नारियल का टुकड़ा रखेंगे और बादाम रखेंगे। आप नॉर्मल वाला बादाम भी रख सकते हैं। तो ये देखिए, ये पांचों पानों पे हमें रखना है। इसके बाद हम इन पे थोड़ा सा हल्दी रोली अर्पित करेंगे, हल्दी रोली चढ़ाएंगे। और जो हमारे सुगड़ हैं उन पे भी हम हल्दी रोली चढ़ाएंगे। इसके बाद आज संक्रांति है। मकर संक्रांति के दिन तिलों का बहुत महत्व होता है, तो आप तिल भी ज़रूर चढ़ाएं, क्योंकि हमने सुगड़ के अंदर भी तिल रखे हैं लड्डुओं के रूप में। अब हमें फूल चढ़ाने होते हैं, तो कई लोग तो जो सुगड़ होते हैं उन्हें पूरा फूलों से ढकते हैं, कहते हैं संक्रांति को ढक कर रखना चाहिए इसलिए। बट अगर आपके पास ज़्यादा फूल ना हो तो आप कैसे ढकेंगे, या फिर आप इनको ऊपर से किसी दूसरे सुगड़ से भी ढक सकते हैं। बट मैंने पहला प्रोसीजर तो ये बता दिया, आप फूलों से ढक सकते हैं, बट मैं फूलों से नहीं ढकूंगी। मैं यहाँ सामने फूल चढ़ा दूंगी और एक एक पत्ती से जो हमारे सुगड़ हैं उन्हें हम ढक देंगे। अब हम प्रसाद चढ़ाएंगे, तो उसके लिए गणपति जी को तो मैं लड्डू चढ़ा रही हूँ, आप गुड़ नारियल भी चढ़ा सकते हैं। और सुगड़ पर हम कोई सी भी मिठाई, आप तिल गुड़ के लड्डू, कुछ भी रेवड़ी, जो भी आप चढ़ाना चाहें वो मिठाई आप चढ़ा सकते हैं। मैंने पेड़ा चढ़ाया है। फिर हल्दी रोली, हल्दी कुमकुम भी आप वहाँ ज़रूर रखें, मैंने भी हल्दी कुमकुम रखा है। ये देखिए, आप वो सिरेमिक बोल में भी सेम इसी तरीके से जो हमारा सामान है वो भर सकते हैं।
ये देखिए, अब हम दीपक का भी पूजन कर लेंगे, दीपक चासेंगे और धूप दिखाएंगे, दीपक दिखाएंगे। इसी के साथ साथ दीपक की अग्नि में भी हम तिल ज़रूर अर्पित करेंगे। फिर प्रसाद के रूप में मैं तिल गुड़ के लड्डू भी रख रही हूँ। और इसी प्रकार से हमारा जो पूजन है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको इनका क्या करना है, एक सुगड़ तो आपको अपने मंदिर में रखना है भगवान के, एक सुगड़ आपको तुलसी के पास रखना है और बचे हुए जो तीन सुगड़ होंगे वो आपके घर पे जो महिलाएं हल्दी कुमकुम के लिए आएंगी उनको दे देना है। अब ये देखिए, अगर आपके यहाँ ये सामान नहीं मिलता तो फर्स्ट ऑप्शन तो ये है, आप मेवे भर सकते हैं, उन, उन सुगड़ों में भी, उन सुगड़ में भी भर सकते हैं जो मिट्टी के हैं, या फिर ऐसे सिरेमिक वाले में भी भर सकते हैं। अगर ड्राई फ्रूट्स नहीं भरना चाहते आप तो चावल भर सकते हैं, उनके साथ तिल गुड़ का पैकेट रख लें, या फिर तिल भर सकते हैं, आप खिचड़ी भी भर सकते हैं इनमें, और सब पे आपको तिल गुड़ का पैकेट भी रख लेना है, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसी तरीके से हमारी जो पूजा है वो कंप्लीट हो गई है कि मकर संक्रांति पर आपको सुगड़ पूजन किस प्रकार से करना है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल Sai Khushi Creations को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करें। Thank you very much for watching.